नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince Education Point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CHSL ने अपना नोटिफिकेशन दोस्तों जारी कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, SSC CHSL की दोस्तों वैकेंसी आ चुकी है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। देखिए ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है और मेल और फीमेल सभी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। तो इसके बारे में बात करते हैं। देखिए क्या इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस होंगी, कौन कौन कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे, कब फॉर्म कब से आपके पता है आपको आप अब से अप्लाई होना स्टार्ट हो चुके हैं, इसकी क्या लास्ट डेट रहेगी, एप्लीकेशन फीस क्या होगी, इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, Exam Pattern क्या होगा, इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल इस वीडियो में आप सभी के साथ में शेयर करने वाला हूँ। देखिए आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, कोई भी डाउट आपका रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करें, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल पाए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आज की डेट आप लोगों को दिखाई दे रही होगी 9 मई 2023। अभी अभी नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है, जैसा कि आप लोग जानते होंगे। अब बात करते हैं इसके एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। देखिए आज से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, यानी लिंक एक्टिवेट हो चुका है। अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन आप आराम से अभी भी कर सकते हो। ठीक है भाई, अगर मैं इसकी लास्ट डेट के बारे में बात करूँ, देखिए लास्ट डेट इसकी क्या रहने वाली है, तो इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो आठ जून दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट रहेगी। तब से मैं आपको बोलना चाहूँगा लास्ट डेट का बिल्कुल भी वेट ना करें, अगर तो, तो अच्छा ही रहेगा, क्योंकि देखिए लास्ट में जाके वेबसाइट बहुत ज़्यादा बिजी हो जाती है। तो देखिए एक दो दिन में आप लोग अपना फॉर्म को फिलअप कर दीजिएगा। ठीक है भाई, यहाँ पे पेमेंट के लिए एक दो दिन एक्स्ट्रा दिया जाता है, तो वो डेट आपको यहाँ पे दे रखी है। और मैं आपके आप आगे बात करता हूँ, देखिए यहाँ पे पेमेंट के लिए ही डेट दे रखी है। अगर मैं बात करता हूँ, देखिए आप अपने फॉर्म भरते टाइम किसी भी तरह की कोई भी मिस्टेक कर देते हैं तो आप उसको करेक्शन भी कर सकते हैं। चौदह जून 2023 से आप स्टार्ट हो जाएंगे और पंद्रह जून 2023 यानी एक दिन का टाइमिंग, यानी कि दो चौदह और पंद्रह दो दिन का आपको टाइमिंग यहाँ पे मिलने वाला है। ठीक है भाई, आगे मैं बात करता हूँ, देखिए इसका टीयर वन यानी ऑनलाइन आपका पेपर होता है, आप सभी को पता है जो आपका ऑनलाइन पेपर होने वाला है वो पेपर आपका देखिए आपका पहला टीयर वन का जो पेपर है वो आपका अगस्त दो हज़ार तेईस में आपका यहाँ पे लिया जाएगा, जो कि आप लोगों को पता है कि इसके एग्जाम डेट भी जारी कर दी गई है। ठीक है भाई, आगे बात करते हैं, देखिए यहाँ पे टीयर टू पेपर के बारे में अभी कोई भी नोटिफिकेशन यहाँ पे नहीं दिया गया है। ठीक है, और आगे हम बात करते हैं क्या क्या जानकारी है। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं, देखिए इसमें पोस्ट किस किस की रहती है। तो देखिए इसमें आपके एलडीसी का मतलब होता है लोअर डिवीजन क्लर्क। ठीक है, जीएसए का मतलब होता है जूनियर स्टेटिरिएट असिस्टेंट। ठीक है, अगर मैं बात करना चाहूँगा इसके बारे में तो देखिए इसकी लेवल टू की जो Salary होती है, G S A and L D C की जो पोस्ट के बारे में बात करें तो इसकी जो Salary रहती है वो आपकी रहती है उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेके तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक आपकी इसमें Salary मिलती है, अगर आप एल डी सी और जे एस ए के लिए अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो। अगर आप डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए सेलेक्ट होते हैं यानी डी ओ के लिए सेलेक्ट होते हैं तो इसमें पे लेवल फोर के अकॉर्डिंग आपकी Salary मिलती है। और इसमें अगर Salary के बारे में बात करें तो पच्चीस हज़ार नौ पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार सौ तक आप इसकी Salary मिलती है। और अगर हम पे लेवल फाइव के अकॉर्डिंग बात करें तो आपकी इसमें उनतीस हज़ार दो सौ से लेके और आपकी बानवे हज़ार तीन सौ तक इसमें आपकी Salary मिलती है। ठीक है भाई, अगर मैं बात करता हूँ डाटा डाटा एंट्री ऑपरेटर ग्रेड आपके देख सकते हैं ग्रेड ए वालों के लिए, तो ग्रेड ए वालों के लिए आपको ये पेमेंट रहेगा, ठीक है। इसमें फोर लेवल पे की आपको Salary मिलेगी, ठीक है ना। अगर मैं वैकेंसी के बारे में बात करूँ तो देखिए यहाँ पे वैकेंसी बहुत ही ज़्यादा कम यहाँ पे आपको दिखाई दे रही होंगी, ठीक है। <clears throat> यानी कि एक हज़ार कुल छः सौ वैकेंसी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखिए मुझे लगता है कि वैकेंसी आपकी बहुत कम है और मुझे लगता है कि वैकेंसी अभी बढ़ेंगी, तो आप इस चीज़ को दिमाग में मत रखिएगा, आपकी कंडीशन के अकॉर्डिंग आपकी यहाँ पे वैकेंसी जो इंक्रीज हो सकती है, ठीक है। अभी इसको थोड़ा सा इग्नोर कर लीजिएगा, क्योंकि अभी पता है कि देखिए आपको जानते होंगे क्योंकि यहाँ पे डिपार्टमेंट में वैकेंसी बढ़ेंगी ही, आप लोग पता है, ठीक है। आगे हम आप बात करते हैं, देखिए नेशनलिटी आप लोग जानते हैं कि इंडिया, नेपाल, भूटान से सभी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर मैं बात करना चाहूँगा आपकी एज लिमिट को लेके, देखिए बहुत से कैंडिडेट की एज लिमिट को लेके डाउट रहता है। तो देखिए अगर मैं बात करता हूँ इस डेट को, यानी कि एक आठ दो हज़ार तेईस, यानी कि एक अगस्त 2023 को अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ के बारे में बात करें, एक अगस्त 2023 को अगर आपकी यानी कि एज जो है 18 साल हो जाती है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और मैक्सिमम आप लोगों को पता है कि देखिए इसमें 25-27 आपकी रहती है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 27 साल तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे, 18 से 27, ठीक है। डेट आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे एक अगस्त 2023 से आपको काउंट करनी होगी, तो उसी डेट से हिसाब से आप लोग काउंट कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखिएगा जो भी कैंडिडेट एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं उनके लिए पाँच साल की छूट दी जाती है, ओबीसी वालों के लिए तीन साल की, पीडब्ल्यूडी वगैरह के लिए दस साल, तेरह साल, इस तरीके से उनको छूट दी जाती है। ये आप लोग अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है भाई। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है, तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा इसमें ऑल ओवर इंडिया से मेल और फीमेल सभी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। आगे मैं बात करता हूँ, देखिए और क्या क्या जानकारी है। नोटिफिकेशन बहुत बड़ा है, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, शॉर्ट शॉर्ट जानकारी मैं आप सभी के साथ में शेयर करने वाला हूँ, ठीक है भाई। नोटिफिकेशन आप लोगों को पता है कि देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ देखिए और क्या क्या यहाँ पे दे रखा है, वो सब चीज़ यहाँ मैं आपके साथ में शेयर करूँगा, ठीक है। तो चलिए मैं अब आगे बात करता हूँ और क्या क्या जानकारी है यहाँ पे। अप्लाई आपको पता है कि आपको एसएससी की वेबसाइट से जाके करना होगा, या फिर मैं यहाँ पे आपको लिंक में आपको यानी कि दे दूंगा उसका अप्लाई करने का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाके भी आप लोग इसका अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं इसकी एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करूँ तो ओनली मेल कैंडिडेट के लिए आपको पेमेंट करना होगा। अगर आप लोग जनरल और ओबीसी कैटेगरी से और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से अगर आप लोग आते हैं ओनली मेल कैंडिडेट, तो आपको हंड्रेड रुपीज़ का आपको पेमेंट करना है। बाकी अगर आप लोग फीमेल हैं, ठीक है, अगर आप फीमेल हैं और आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, U R, O B C, E W S, S C, S T, किसी से भी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको कोई भी पेमेंट यहाँ पर नहीं देना। और जो भी कैंडिडेट देखिएगा मेल कैंडिडेट हैं और एस सी और एस टी से बिलोंग करते हैं तो उनको भी यहाँ पे कोई भी पेमेंट आपको नहीं देना है, ठीक है भाई। आप लोग समझ चुके होंगे मेरे हिसाब से। पेमेंट आप लोग ऑनलाइन माध्यम से कैसे भी कर सकते हैं, ऑफलाइन करना चाहें ऑफलाइन भी कर सकते हैं। करेक्शन डेट मैंने आपको ऑलरेडी पहले बता दी है, अगर आपके फॉर्म में कोई दिक्कत होती है तो चौदह जून से लेकर पंद्रह जून तक आप लोग इसको करेक्शन भी कर पाओगे, ठीक है भाई। आगे बात करते हैं एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में, तो आप लोग अपने सेंटर अपना नज़दीक जो भी पड़ता है उसी के अकॉर्डिंग आप लोग दे सकते हैं। देखिए जहाँ भी आपको जोन वाइज आपको ठीक लगे, रीजन वाइज आपको ठीक लगे, जैसे कि सी आर रीजन में आपके ये सेंटर हैं तो उसी हिसाब से आप लोग अपना दे सकते हैं, ठीक है भाई।
आगे बात करते हैं, देखिए और क्या क्या चीज़ें हैं जो कि मैं आप सभी के साथ में शेयर करता हूँ। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन आप लोगों को पता है, इसका दो यानी कि टीयर में आपका एग्जाम होने वाला है। टीयर वन आप सभी को पता है कि इसका क्वालिफाइंग है, यानी कि टीयर वन का जो पेपर है उसका क्वालिफाइंग होता है, जो कि बोथ लैंग्वेज में होता है। मैं आप सभी को पहले बता देता हूँ, इसके टीयर टू के बेस पर ही मेरिट बनती है, ये चीज़ मैं आपको पहले बता देता हूँ, ठीक है। यानी कि दो टाइम आपको पेपर देना पड़ता है, एक टीयर वन और एक टीयर टू। अगर जो भी कैंडिडेट टीयर वन क्वालिफाई करेंगे वही कैंडिडेट टीयर टू का पेपर दे पाएंगे, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ टीयर वन का पेपर यानी कि स्टेज फर्स्ट जो पेपर होने वाला है उसमें आपका क्या क्या पूछा जाएगा। मीन्स पहले पहले का ही सिलेबस है और कुछ भी यहाँ पे चेंजेस नहीं दिखाई दे रहा है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए टीयर वन में आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे पार्ट वाइज आपको यहाँ पे दे रखा है, तो पार्ट वाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि देखिए इंग्लिश से आपके 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि 25 50 नंबर के रहते हैं। मतलब एक क्वेश्चन जो होता है वो आपका दो नंबर का होता है, ठीक है भाई। आगे मैं बात करता हूँ, देखिएगा ऐसे अगर मैं बात करता हूँ जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की, तो पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबर के। बेसिक क्वांटिटी क्वांटिटिव एप्टीट्यूड के बारे में बात करें तो आपका 25 क्वेश्चन 50 नंबर के रहेंगे। और आपका देखिए जनरल अवेयरनेस 25 क्वेश्चन 50 नंबर के, ठीक है। इसके लिए अगर मैं टाइमिंग की बात करूं तो देखिए आप लोग वहाँ पे देख सकते हैं 60 मिनट का आपको इसमें टाइमिंग दिया जाएगा, ठीक है। 60 मिनट का आपको इसमें टाइमिंग दिया जाएगा। और जो कैंडिडेट स्क्राइब या फिर बी एच वगैरह कैंडिडेट होते हैं तो उनको 20 मिनट एक्स्ट्रा दिए जाते हैं और किसी कैंडिडेट को एक्स्ट्रा नहीं दिया जाता टाइम, ठीक है भाई। आगे बात करते हैं टीयर वन मैंने आप सभी को बता दिया ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होता है और दोनों लैंग्वेज में आप सभी का एग्जाम पेपर होता है, हिंदी और इंग्लिश दोनों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। टीयर वन मैंने आप सभी को बताया कि इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जीरो पॉइंट फाइव जीरो यानी कि नेगेटिव मार्किंग होगी, मीन्स वन बाई फोर की इसमें नेगेटिव मार्किंग है, आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। और टीयर वन जो है क्वालिफाइंग है उसका कोई भी नंबर नहीं जुड़ेगा, मेरिट उससे नहीं बनेगी, ठीक है। अब आते हैं टीयर टू के पेपर के बारे में कि टीयर टू के पेपर में आपका क्या क्या होगा। तो टीयर वन का पेपर आप लोग जैसे क्वालिफाई करोगे तभी आप टीयर टू का पेपर दे पाओगे, ठीक है भाई। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए अब मैं बात करता हूँ सेशन वन के बारे में। तो देखिए सेशन वन में आपको बता बता देना चाहता हूँ मैं आपका पेपर क्या क्या होता है। देखिए आपको अगर मैं बात करता हूँ सेशन वन में आपका ये पेपर जो मैं आपको बता रहा हूँ एक ही दिन होते हैं, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। मैथमेटिक्स एंड मैथमेटिक्स की बात करें तो देखिए तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें कि आपका एक क्वेश्चन जो है आपका तीन नंबर का रहेगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कितना नंबर हो गया मैथमेटिक्स आपका, नाइन्टी नंबर का आपका मैथमेटिक्स हो गया। कितने का, नब्बे नंबर का आपका मैथमेटिक्स हो गया। अगर मैं बात करता हूँ आगे आपके जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के बारे में, तो इसके भी आपके तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कितने, तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर एक क्वेश्चन तीन नंबर का तो इसके भी कितने हो गए, नाइन्टी नंबर, ठीक है। तो आपका नाइन्टी नंबर का भी ये भी पेपर होगा। टोटल मिलाकर अगर मैं बात करूं तो यानी कि जो पेपर वन जो होने वाला है आपका, ठीक है, सेशन फर्स्ट जो पेपर होने वाला है आपका सेक्शन फर्स्ट, उसमें आपको एक सौ अस्सी नंबर का पेपर होगा, ठीक है भाई, एक सौ अस्सी नंबर का पेपर होगा और इसके नंबर आपके जुड़ेंगे, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कुछ टाइम बाद ही मैं आपको दो चार मिनट में आपको बता रहा हूँ, जब आपका सेक्शन फर्स्ट कंप्लीट हो जाएगा तो सेक्शन टू आपका चालू होता है। उसके बाद क्या होता है कि उसमें आपका देखिए इंग्लिश से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंग्लिश एंड आपका लैंग्वेज और कंपेरिजन से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपके क्वेश्चन की बात करूँ तो चालीस क्वेश्चन आपके पूछे जाने वाले हैं। एक क्वेश्चन जो है तीन नंबर का रहेगा, जिसमें आपको आप लोग देख सकते हैं एक सौ बीस नंबर का आपका जो है इंग्लिश रहेगा इसमें, ठीक है। आगे बात करता हूँ देखिए जनरल अवेयरनेस के बारे में, तो जनरल अवेयरनेस के आपके कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का रहेगा, जो तो आपका कितना हो गया, सिक्सटी मार्क्स का आपका ये पेपर हो गया। तो ओवरऑल मैं बात करूँ तो देखिए सेक्शन टू भी आपका वन एट्टी का हो गया।
ठीक है, और प्लस वन एट्टी, ठीक है, इससे आप लोग देख सकते हैं, यानी कि जो कट ऑफ बनने वाली है वो आपका थ्री सिक्सटी पे आपका कट ऑफ बनेगी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसी के आपके नंबर जुड़ेंगे। ये आप लोग टाइमिंग भी इसका देख पा रहे होंगे, यानी सेक्शन वन के लिए भी टाइम यानी कि साठ मिनट का मिलेगा और सेक्शन टू के लिए भी आपको पेपर साठ मिनट का मिलेगा, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना, साठ मिनट का आपको पेपर टाइमिंग मिलने वाला है, ठीक है भाई। आगे बात करते हैं, देखिएगा <clears throat> उसके बाद देखिए आपको कंप्यूटर का पेपर देना है। कंप्यूटर नॉलेज का एक पेपर होगा जिसमें आपको पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा जिसमें आपको मैं बताना चाहूँगा, देखिए इसमें पंद्रह मिनट का आपको टाइमिंग दिया जाएगा, जो कि क्वालिफाइंग नेचर होता है, इसका कोई भी नंबर आपका नहीं जुड़ता है, ठीक है भाई। आगे बात करते हैं, देखिए आपको जो टाइपिंग टेस्ट और होता है आपका, टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात करना चाहेंगे, जो कि स्किल टेस्ट बोल सकते हैं आप लोग। अगर मैं बात करता हूँ, देखिए अगर आप लोग डीईओ यानी कि डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आप अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको इसमें पंद्रह मिनट का टाइमिंग दिया जाएगा, जो कि आपको एक स्पीड टेस्ट कराई जाती है स्किल टेस्ट में आपके, ठीक है, वो आपको कराया जाएगा। उसके बाद बात करते हैं, देखिए अगर आप लोग पार्ट बी में बात को बता देता हूँ आपको, यानी कि डीईओ पोस्ट को छोड़ के, यानी कि जो भी पोस्ट थी उन पोस्ट के लिए आपको पंद्रह मिनट दिए जाएंगे, वो जो कि आपका क्वालिफाइंग नेचर होगा वो आपको कंप्लीट करना पड़ेगा, जो भी टास्क होगा आपका। और बात करता हूँ देखिए जो एलडीसी और एसीए जेसीए वगैरह की पोस्ट है उसके लिए आपको दस मिनट दिए जाएंगे, ठीक है भाई। आप लोग अच्छे से देख सकते हैं, ये चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। देखिए आप सबको पता है कि आपका वन एट्टी मार्क्स का आपका ये पेपर होने वाला है सेक्शन फर्स्ट का, और और वन एट्टी मार्क्स का ये आपका सेक्शन टू का होने वाला है, ठीक है। तो आपकी मेरिट जो बनने वाली है वो आपकी मेरिट बनेगी कितने पे, थ्री सिक्सटी पे, यानी तीन सौ साठ नंबर पे आपकी मेरिट बनने वाली है। टीयर वन आपका क्वालिफाइंग नेचर होगा, टीयर टू बेस पे आपकी यानी कि मेरिट बनेगी। इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग, जीके, इन चार सब्जेक्ट से आपकी मेरिट बनने वाली है। I hope आप लोग अच्छे से समझ के होंगे। दोनों लैंग्वेज में आप सभी का पेपर होता है, एक ही दिन में सारा प्रोसेस आपका करा लिया जाता है, ठीक है भाई। और हम आगे बात करते हैं, देखिए और क्या क्या जानकारी है, जो जानकारी है मैं आप सभी के साथ में शेयर कर देता हूँ, ठीक है ना। और इसमें आप लोग देख पा रहे होंगे और कुछ तो है ही नहीं, यहाँ पे आपका सिलेबस दे रखा है, तो सिलेबस आप लोग नोटिफिकेशन से एक बार डाउनलोड कर सकते हैं। नोटिफिकेशन मैं आपको बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। अब आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, बाकी और तो कोई जानकारी मेरे हिसाब से रहती नहीं। अगर आपको कोई भी लगता है कि हाँ कोई भी जानकारी आपकी होगी तो आप लोग अपना कमेंट बॉक्स में पूछ ली, मैं आपको उसका रिप्लाई भी दे दूंगा, ठीक है भाई। और यहाँ पे आप लोग मेन मेन चीज़ें हैं जो मैं आपको सारी चीज़ें शेयर कर देता हूँ। यहाँ पे ये कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में बताया गया है, तो आप कास्ट सर्टिफिकेट आप लोगों को पता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का इसमें चाहिए होता है, अपना उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फॉर्म भरते टाइम इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि फॉर्म फोटो आपका क्लियर इस तरीके से दिखाई देना चाहिए जैसा ये फोटो है, और बाकी किसी भी तरह का आपको फोटो अपलोड नहीं करना है। जो नीचे दे रखे हैं इनको आप लोगों को देख लेना है, ऐसा कोई भी फोटो अपलोड नहीं करना, ठीक है भाई। जैसा मैंने आपको आपको पहले बताया उसी तरह का फोटो आपको अपलोड करना होगा। बाकी और कोई भी यहाँ पे जानकारी मेरे हिसाब से नहीं अच्छी लगती है मुझे, ठीक है। मेन मेन जानकारी तो जो मैंने आपको सारी जानकारी तो शेयर कर ही दी है, अब तो कोई आपकी जानकारी मेरे हिसाब से होना नहीं चाहिए इसमें। फिर भी कोई भी आपका डाउट रहता है तो देखिए आप लोग समझ सकते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज आपको दे रखी है, अगर आप लोग यानी एग्जाम की लैंग्वेज आप लोग देना चाहते हैं तो लैंग्वेज आपको यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इतनी लैंग्वेज में आप सभी का पेपर होगा। मीन्स टोटल आपका फिफ्टीन लैंग्वेज आप सभी को मिल जाएंगी। तो दो लैंग्वेज आपको ठीक लगती है अपने फॉर्म भरते टाइम अपना वही लैंग्वेज आप लोग अपना दे सकते हैं, ठीक है भाई। तो मैंने आपको इसके बारे में देखिए कंप्लीट जानकारी दे दी है। आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जाकर इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है PRINCE EDUCATION POINT, सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। या फिर आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम का, वहाँ से जाके आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो। और यहाँ पे नोटिफिकेशन आप लोग देख पा रहे होंगे। इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के बाद इस तरीके से डाउनलोड करोगे, उसके बाद क्या करना, आपको ओपन करना है इस नोटिफिकेशन को और आप आराम से अपना रीड आउट कर सकते हो। फॉर्म भरने से पहले एक बार नोटिफिकेशन जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। और फॉर्म कैसे भरना है इसके ऊपर मैं आप सभी के सामने Video लेके आ जाऊंगा। आप सभी के लिए मेरे हिसाब से Video अच्छा लगा होगा। Video बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो गया, लेकिन मैंने आपको कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश की है। I hope आप सभी के लिए जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगा दोस्तों तो प्लीज़ Video को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करें सभी दोस्तों में, कमेंट करके जो बताएं आपको Video कैसी लगी। अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।